हाँ साथियों, सॉरी डिस्कनेक्ट हुआ। अब दोबारा से हम लोग फिर अपनी बात वहीं से स्टार्ट करते हैं। हेलो, हाँ सर, हम दोबारा से अपनी बात को वहीं से स्टार्ट करते हैं कि कोरोना महामारी के बाद दुनिया कैसी बनेगी। कोरोना महामारी के बाद ये दुनिया ठीक वैसी ही बनाएगी जैसे हम इसे महामारी के दौरान बना रहे हैं। इसे महामारी के दौरान हम कैसा बना रहे हैं? हम एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में हैं, हम ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में हैं जिसे हम वैश्वीकरण कहते हैं, जिसको दुनिया ने बड़े स्तर पर बड़ी मेहनत से एक मॉडल बनाया कि भूमंडलीकरण के नाम पर पूरी दुनिया एक दूसरे से जुड़ी, एक दूसरे के साथ कारोबार तय हुए, एक दूसरे के साथ ढेरों ट्रीटी व्यापार को लेकर बनी। डब्ल्यू टी ओ आप सब जानते हैं कि पूरी दुनिया ने एक साझा व्यापार ढांचा खड़ा किया जिसे हम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, और उसमें ये तय किया कि हमारी ज़रूरतें ये हैं, आपकी ज़रूरतें ये, आपको, आप हमें ये देंगे, हम आपको ये लेंगे, और हम एक अच्छी दुनिया बनाएंगे। और इसमें वैश्विक संगठनों ने, जिनका मैंने शुरू में जिक्र किया था, उन्होंने भी इस सब में एक बड़ी भूमिका निभाई और पूरी दुनिया बड़े स्तर पर एक दूसरे के संपर्क में आई, एक दूसरे से जुड़ना शुरू हुई और हम एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में जीने के आदी हो गए, और जिसे हमने ग्लोबल विलेज तक कह दिया दुनिया को। दुनिया को हमने कहा कि अब दुनिया एक वैश्विक ग्राम बन गई है, दुनिया एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड बन गई है कि जैसे एक गांव में सब एक दूसरे को जानते हैं, सब एक दूसरे की ज़रूरतों को पूरा करते हैं, ठीक वैसे ही अब हमारी दुनिया हो गई है कि हम एक दूसरे के इतने करीब आ गए हैं, एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होंगे, जिसकी जो ज़रूरतें होंगी वो एक दूसरे की एक दूसरा पूरी करेगा। लेकिन कोरोना महामारी के एक झटके ने इस झूठ का पर्दाफाश कर दिया और बता दिया कि अभी भी दुनिया कैसी है और दुनिया कैसे चलती है, या दुनिया में किस तरह की होड़ है, या दुनिया कहाँ जा रही है। कोरोना संकट के एक झटके ने बता दिया कि सब एक डर से, एक महामारी में आते ही सब ने सब के लिए दरवाजे बंद कर। लॉकडाउन क्या था? आपने सब एयर संपर्क, सब ने अपनी हवाई यात्राएं जाम कर दी, सब ने अपने संपर्क तोड़ दिए, है ना। मैं मैं जिसका बार बार जिक्र कर रहा हूँ, उस थर्ड वर्ल्ड का आज कोई ये पूछने वाला तक नहीं है इस ग्लोबल वर्ल्ड में कि आपको क्या चाहिए, आप किस हालत में हैं, आपके यहाँ कोरोना संकट के क्या डेटा हैं। इवन दुनिया के मीडिया टीवी चैनल तक छोटे छोटे कंट्रीज़ को कहीं कंसिडर नहीं कर रहे हैं।
किसी की कोई सूचना नहीं है कहाँ इस महामारी ने क्या तांडव फैला, कहाँ क्या डेटा है, कौन मरे हैं, कितने जिए हैं, कैसे चल रहा है। तो ये जो एक पूरा छदम वैश्वीकरण था, इस महामारी ने सबसे पहले इसकी पोल खोली कि एक झूठी दुनिया जो सिर्फ पैसे और व्यापार के लिए घड़ी जा रही थी, जो विकास का एक मॉडल, ग्लोबलाइजेशन का एक मॉडल सिर्फ अपना लाभ कमाने के लिए डेवलप किया जा रहा, ये है। दूसरा, जो भविष्य का परिदृश्य बनेगा, मैं जिस बात को बार बार दोहरा रहा हूं और आप सबसे इस बात पर अपील करता हूं कि इस ग्लोबलाइज वर्ल्ड का और इस महामारी के संकट के बाद की दुनिया वैसे ही बनेगी जैसे हम इस महामारी का सामना करेंगे। और इस महामारी का हम सामना कैसे कर रहे हैं कि सब अपनी अपनी दाढ़ी की आग बुझा रहे हैं। सारे कंट्री अपने अपने लिए और सिर्फ अपने अपने बारे में सोच रहे हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस महामारी से लड़ने के जो बड़े मॉडल हमारे पास हैं वो दो, चाइनीज मॉडल है, अमेरिकन मॉडल है, और तीसरा जो डेवलप डेवलपिंग कंट्रीज हैं, भारत जैसे देश हैं, उनका एक मॉडल है। चाइना ने इस महामारी पर नियंत्रण पाने के लिए क्या किया? चाइना ने इस महामारी पर नियंत्रण पाने के लिए अपने समाज पर, अपने देश पर, अपने लोगों पर अति नियंत्रण किया, अनडेमोक्रेटिक वे में जाके नियंत्रण किया, टेक्नोलॉजी का अनऑर्गेनाइज तरीके से, बिना किसी रूल रेगुलेशन के, बिना किसी उसके दुरुपयोग किया, है ना। जबरन लोगों को ट्रेस किया, जबरन लोगों के साथ उनके मोबाइल फ़ोन से डेटा लेके या जिस पर भी जैसा शक दिया उसे तुरंत आइसोलेट किया, उसे तुरंत क्वारंटाइन किया या शक में किया। और यहाँ तक कि बहुत सारा डेटा उसने न अपने देश में सरकार के सामने लाए, न मीडिया में लाए, न दुनिया को बताया, और न ही इससे संबंधित जो पूरी डेटा थी, सूचनाएं थी, जिससे इस महामारी पर काबू पाने के लिए कोई सक्सेस मॉडल, वैक्सीनेशन या कुछ डेवलप करने के लिए मदद मिलती, ना वो सूचनाएं कोई बड़े स्तर पर दुनिया ने आपस में कोई एक्सचेंज की, ना लेन देन किया। तीस दूसरा मॉडल अमेरिकन मॉडल है, जाओ ये कहता है कि अमेरिकन फर्स्ट। उस इस मॉडल के लिए अपने लोग, अपने नागरिक चीनी कोई मायने नहीं रखते हैं, वो उन पर जबरन नियंत्रण करता है, जबरन उन्हें बंद कर देता है और एक पूरे शहर को ब्लॉक कर देता है और बाकी अपने देश का प्रोडक्शन जारी रखता है। वुहान वुहान नाम के इलाके में कोई आवाजाही नहीं होती, वो महीने छः महीने तक आइसोलेशन में रहते हैं। उनके चीन के लिए अपना देशवासी की, एक व्यक्ति की कोई कीमत नहीं है। दूसरा मॉडल अमेरिका है, उसके लिए अपने व्यक्ति की, अपने देश की इतनी कीमत है कि वो सिर्फ।
मुझे सबसे पहले अमेरिकन का इलाज करना, मुझे दवाएं चाहिए। हिंदुस्तान से भी आप मलेरिया दवाई हाइड्रोक्लोरोक्विन लेते हैं और जर्मन से भी आप दवाई मांगते हैं और कहते हैं कि नहीं, लेकिन मैं पहले अपने अमेरिकन को फोकस करूंगा, बाकी दुनिया से मेरा अभी कोई सरोकार नहीं है। तो ये जो दोनों मॉडल हैं महामारी से जूझने के या महामारी पर काबू पाने के लिए, दोनों ही एक ह्यूमनिस्टिक अप्रोच के ग्लोबल मॉडल नहीं कहे जा सकते। एक के लिए अपना ही देश और अपने देशवासी सब कुछ हैं, एक के लिए अपने लोग कोई मायने नहीं रखते, सिर्फ नियंत्रण पाना है और अपना प्रोडक्शन जारी रखना है, अपना डेवलपमेंट जारी रखना है, मेरी अर्थव्यवस्था डूब ना जाए, इसलिए मुझे तुरंत दुनिया में छाना है। और तीसरा एक मॉडल था जो छितरा हुआ मॉडल था, जो भारत ने अपनाया है ना, या भारत ने अपने पर आत्मनियंत्रण करके, संयम करके, अपनी जीवन शैली का या अपनी और बहुत सारी चीज़ों को थोड़ा सा आगे लाके उन सारी सेफ्टीज़ को, उन सारे प्रोटेक्टिव गियर्स को उस तरह से अपना करके इस महामारी को थोड़ा सा अपने आप में एक काबू पाने का प्रयास रहा। या एक और इसमें एक डेवलपिंग कंट्रीज दक्षिण कोरिया या न्यूजीलैंड और कुछ इस तरह के कंट्रीज दिखाई देते हैं जिन्होंने इस पर काबू पाने के अपने कुछ लोकल मॉडल या अपने एक छितरे हुए मॉडल कुछ डेवलप किए। और इस इस पूरे सिनेरियो में जो एक बात उभर सकती थी, जो इन दोनों मॉडल्स को अलग करके एक तीसरा अच्छा मॉडल दुनिया के लिए बनाया जा सकता था, जिस के बाद के भावी परिदृश्य को एक ह्यूमनिस्टिक चेहरे के तौर पर एक अच्छे मॉडल के रूप में या एक दुनिया के सामने एक मानवीय मॉडल के रूप में या एक अच्छे भविष्य के रूप में पेश किया जा सकता था, तो वो भारत जैसे भारत, दक्षिण कोरिया और इन सब देशों के मिलजुल कर जो प्रयास किए जा सकते थे और एक अभियान, एक वर्ल्ड लीडरशिप के तौर पर इन दोनों शक्तियों को छोड़कर चला जा सकता था, उसमें शायद थोड़ी देर रही, या भारत ने अगर अकेले अपने बूते पर वो प्रयास शुरू भी किया था तो इन दोनों महाशक्तियों के कारण भारत को उसका जो खामियाजा भुगतना पड़ रहा है वो आज जो भारत के साथ टकराव, नेपाल के साथ टकराव, पाकिस्तान के साथ टकराव, इस रूप में वो दिखाई दे रही है। क्योंकि जो दुनिया के ताकतवर मुल्क हैं, अमेरिका और चीन, दोनों नहीं चाहते कि भारत कोरोना कूटनीति के इस परिदृश्य पर बढ़त बनाए। हालांकि भारत ने अपने स्तर से दक्षिण एशिया के अपने तमाम पड़ोसी देशों के साथ जितना हो सकता था ये कोरोना महामारी के लिए इक्विपमेंट्स, मेडिकल एड्स, अपने डॉक्टर्स, आर्मी के डॉक्टर्स, यूरोपियन कंट्रीज तक भी जहाँ ज़रूरत थी, जहाँ भेज सकते थे वहाँ भेजे, दवाई अमेरिका तक को दी और जहाँ जहाँ अपनी जिस हैसियत के साथ, अपने जिन कम रिसोर्सेज के साथ हम अपनी उपस्थिति दर्ज करा सकते थे वहाँ वहाँ उपस्थिति दर्ज कराई भी। लेकिन चूंकि वो दुनिया के ताकतवर देशों को बर्दाश्त नहीं है कि हम दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश हैं और दुनिया को हम ही तय करेंगे, भारत इसमें कहीं एक तीसरी ताकत के रूप में ना उभर आए तो उसे कैसे डिस्टर्ब किया जाए, वो मिलजुल कर इन सब ताकतवर मुल्कों ने किया। और चीन ने तो पूरा हमारे सैनिकों को हताहत तक किया और हमें डिस्टर्ब किया। जहां हम उस तरफ थोड़ा ध्यान दे रहे थे या दुनिया में थोड़ा सा अपने सीमित संसाधनों के बावजूद कोरोना महामारी से लड़ने में लोगों को थोड़ा हेल्प करने की कोशिश कर रहे थे ताकि उस तरफ हम रुक जाएं और हमारा ध्यान दुनिया के उस तरह के काम करने की तरफ से डाइवर्ट हो जाए और हम अपनी सीमाओं पर, अपनी जगह पर उलझ कर रह जाएं। तो बेसिकली ये लड़ाई सरहद की लड़ाई नहीं है, बेसिकली ये लड़ाई बाजार की लड़ाई है। बना लें, जैसे लगातार मीडिया में और वर्ल्ड मीडिया में, अखबारों में छप भी रहा था कि चाइना से जो बाहर की कंपनीज़ हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, वो अपने आप को समेटना चाहती हैं और भारत उन्हें एक माकूल जगह दिखाई दे रहा है। भारत में वो अपने आप को अपने ढंग से दोबारा इस्टेब्लिश करने की तरफ सोच रही हैं और भारत सरकार से उस तरह की पहल भी दिखाई दे रही थी। तो इस सारे सीन से जो क्रिएट हुआ और हम जो एक तीसरा मॉडल के रूप में डेवलप करने की तरफ बढ़ रहे थे, तो इस इन इन ताकतवर मुल्कों ने मिलकर हमें डिस्टर्ब किया। इसमें आप अमेरिका को कोई हमारा साथी ना मानो, उसने चीन की हरकतों पर इतने लेट तक अपना चुप्पी साधे रखी और अब इतने लेट अपना कोई बयान दिया, क्योंकि वो भी नहीं चाहता कि चीन तो एक ताकत है ही, भारत भी एक नई ताकत के रूप में कहीं मेरे सामने ना उभरे और भारत भी मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा निर्भर रहे और दुनिया में उसकी उस तरह की पकड़ ना बने, दुनिया में उस तरह की उसकी छवि ना बने कि भारत भी हम सब की सहायता करने वाला एक ताकतवर देश है और कोरोना महामारी में हम सबके काम आया। तो उसे मिलजुल कर एक डिस्टर्ब करने का प्रयास किया गया।
इन सारे एग्जाम्पल से समेट कर संयोजन करने का मैं ये प्रयास कर रहा हूँ और आप लोगों के साथ इस बिखरी हुई बातचीत को यहाँ समेटना चाहता हूँ कि दुनिया का जो भावी परिदृश्य है, दुनिया का भावी परिदृश्य महामारी से कोई ईमानदार लड़ाई लड़ने का परिदृश्य बनाने का नहीं है। बेसिकली ये बाजार की लड़ाई है, ये बाजार की होड़ है और बाजार की होड़ से ही पनपी ये पूरा संकट है। मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूँ कि दुनिया में बाजार में एक ठहराव है पिछले कुछ दिनों से या पिछले दो दशकों से, जिसे आप मंदी भी कह रहे हैं, जिसे हम वैश्विक मंदी कहते हैं। दुनिया ने, जो दुनिया के ताकतवर मुल्क हैं, उन्होंने दो टेक्नोलॉजीज को, दो तकनीकी को बड़े स्तर पर जमा कर रखा है। पहली इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और दूसरी बायोटेक्नोलॉजी। ये दुनिया के ताकतवर मुल्कों के पास जमा तो हैं, लेकिन इन्हें नया मार्केट कैसे मिले, नई नई उनकी जो प्रोडक्ट हैं इन टेक्नोलॉजी से संबंधित, वो दुनिया में कैसे खपें और इनका एक नया बाजार कैसे उभरे, ये भी के अंदर और इसको समझने की ज़रूरत है। और इन इस पूरी लड़ाई में दो जो सबसे ताकतवर मुल्क हैं जिनकी बार बार बात हो रही है, चाइना और यूएस अमेरिका, इन दोनों मुल्कों के पास ये दोनों टेक्नोलॉजी भरपूर मात्रा में जमा है और इनके पास फर्दर मार्केट्स नहीं है, तो ये कैसे क्रिएट हो? अब इस तरह की महामारियां दुनिया में आएंगी या ये लोग फैलाएंगे या जैसे भी वो आएंगी, मैंने कहा कि ये चाहे फैलाई गई है चाहे आई है, लेकिन ह्यूमन मेड है, मानव निर्मित है। आपने पर्यावरण को डिस्टर्ब किया तो भी मानवीय क्रियाकलापों के कारण है, और किसी मुल्क ने यह वायरस जानबूझकर चढ़ा तो भी मानवीय क्रियाकलापों के कारण है। तो ये सारा इस टेक्नोलॉजी का मार्केट बढ़ाने का एक पूरा खेल चल रहा है और ये जैसे भी होगा आप देखेंगे, अभी से आपको एक पूरा सीन क्रिएट होना शुरू हो गया। इस महामारी का जब आप एक एक सिलसिलेवार एनालिसिस करेंगे कि इसके सामाजिक प्रभाव कैसे हैं, इसके राजनीतिक प्रभाव कैसे हैं, इसके आर्थिक प्रभाव कैसे हैं और इसके कूटनीतिक प्रभाव कैसे हैं या इसके सांस्कृतिक प्रभाव कैसे हैं, तो उन सब में जो सबसे स्पष्ट आपको दिखाई देंगे तो दिखाई देंगे कि इस महामारी के बाद दुनिया में टेक्नोलॉजी का एक बड़ा वर्चस्व उभरने वाला है।
टेक्नोलॉजी की तरफ दुनिया एक तेजी से बढ़ेगी और इसमें वही जाएंगे जिनके पास टेक्नोलॉजी है, वही लोग इसमें दोबारा से मजबूत होंगे। जिनके पास टेक्नोलॉजी बेचने के लिए है वही बेचेंगे ना दुनिया में टेक्नोलॉजी। अभी दो दो फील्ड्स में तो आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है, हेल्थ और एजुकेशन। हेल्थ और एजुकेशन में क्या हो रहा है? हेल्थ और एजुकेशन में आज टेक्नोलॉजी एकदम से जो बूम आया है, जिस बड़े लेवल पर कोरोना महामारी के कारण टेक्नोलॉजी का एक पूरा विस्तार हुआ है, ये इसी का ही इम्पैक्ट है और ये भविष्य में और लगातार बड़े स्तर पर बढ़ने वाला है। और एक फिर एक नए ढंग की होड़ मचेगी, एक नए ढंग की दुनिया बनेगी जिसमें टेक्नोलॉजी मुख्य रूप से केंद्र में होगी, काम करेगी। दुनिया में जो टेक्नोलॉजी से संपन्न देश होंगे वो फिर मजबूत होंगे, फिर महाशक्ति होंगे, और जिनके पास टेक्नोलॉजी नहीं होगी या दूसरे मुल्कों पर टेक्नोलॉजी के लिए डिपेंड होंगे वो फिर कमज़ोर होंगे और दुनिया में फिर एक नए ढंग की गैर बराबरी क्रिएट होगी, दुनिया में फिर एक नए ढंग की क्लास बनेगी, फिर कुछ मुल्क बहुत मजबूत और एक पूरा जो काम धंधों पर पूरा एक इम्पैक्ट आएगा इस महामारी का लोगों का, क्योंकि मोड ऑफ प्रोडक्शन बदल जाएगा, उत्पादन के तौर तरीके बदल जाएंगे, उत्पादन की पद्धति बदल जाएगी, तो उससे हमारे सोशल रिलेशन बदलेंगे। और जब हम लोगों के सोशल रिलेशन बदलेंगे तो एक नई कल्चर क्रिएट होगी, और एक नई कल्चर क्रिएट होगी तो एक नए ढंग की सोशल स्ट्रक्चर बनेगी। जब अभी तक तो हम खाली इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बूते सिर्फ कम्युनिकेशन तक टेक्नोलॉजी को जान रहे थे, अब तो हम सामान खरीदने से लेकर सामान बेचने तक, उपभोग तक, और पूरा एक नए ढंग से पूरा टेक्नोलॉजी का जो हमारे जीवन में प्रवेश होगा और इसी पर ही हमारा पूरा सोशल बिहेव डिपेंड करेगा, एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन है ना। और जा कहाँ सोचा था आपने और हमने कि हम इतने जल्दी इस सब के इतने हैबिचुअल हो जाएंगे और इस सब के लिए हमारे लिए और आपके लिए एकदम बिल्कुल इतनी इजी चीज़ हो जाएगी कि इस पर हम सहज फील करेंगे। ये बातचीत जो आज मैं और आप कर रहे हैं, कितने इसे बिल्कुल इजी वे में कर रहे हैं कि जैसे हमने इसे स्वीकार कर लिया, अपने जीवन का हिस्सा मान लिया है। तो ये सब जो बढ़ेगा ये एक डिजिटल सोशल स्ट्रक्चर भी समाज में क्रिएट करेगा और उसके अपने ढंग के इम्पैक्ट समाज पर आएंगे जो एक भावी परिदृश्य के रूप में दिखाई देंगे। तो जो नई दुनिया बनेगी, इन सब के पीछे जो एक दुनिया बनेगी उसमें नए ढंग के रूल रेगुलेशंस की ज़रूरत होगी, जिनके लिए नए ढंग के इंस्टीट्यूशन बनेंगी, है ना। स्टेट का अपना रोल होगा। सरकारों के लिए जहां रोटी कपड़ा मकान अभी तक तीन बेसिक नीड थी, हो सकता है फ्यूचर में वो रोटी कपड़ा मकान के साथ इंटरनेट ऐसी बेसिक चीज़ माने जो हमारी बातचीत का जरिया है, हमारे आपके संवाद का जरिया है। अगर आज इंटरनेट एकदम ना हो तो ना आपकी का बाजार चल पाएगा, ना आपका जीवन व्यवहार चल पाएगा। तो ये सारी चीज़ें हो सकता स्टेट की लिस्ट में नेट जैसी चीज़ें एक ज़रूरी सूची में जुड़ें, हो सकता है कुछ और नए ढंग की कुछ ज़रूरतें खड़ी हों, हो सकता है एक नई ढंग की सामूहिकताएं समाज में बने, नए ढंग की नैतिकताएं समाज में उभरे, क्योंकि इन टेक्नोलॉजीज़ का जो अपना एक दर्शन है वो एक नई चीज़ें लेकर आएंगी, नए नए मॉरल्स लेकर आएंगी, उनके साथ हमें एडॉप्ट करना होगा, उनके साथ हमें सीखना होगा। अभी हम फ़ोन को कैसे भी यूज कर लेते हैं, लेकिन अब जब इसके साथ नए मॉरल्स आएंगे, नई भूमिका में यह आएगा, नई भूमिका में टेक्नोलॉजी होगी, तो उसके एक नए ढंग की नहीं होंगी, नए इंस्टीट्यूशन भी बनेंगे, नए साइबर लॉज भी बनेंगे, नए नियम कायदे कानून भी बनेंगे। लब्बुलुबाब मेरा इन सारे एग्जाम्पल से, इस पूरी बातचीत से जो आप लोगों के साथ हुई, इसमें कहने का यही है कि भावी दुनिया एक नए ढंग की दुनिया होगी और एक नए ढंग का पूरा आपका और हमारा व्यवहार होगा। अब इसकी बहुत स्पष्ट और मुकम्मल छवि तो अभी पोस्ट कोरोना एरा में हम थोड़ा सा और कुछ चलें तो शायद बहुत साफ होगी। अभी सिर्फ उसके कुछ कयास और अंदाज लगाए जा सकते हैं, जिन सब की तरफ मैंने आपके साथ मिलकर ये संकेत किए हैं, ये इशारे किए हैं, तो शायद उस तरफ हम जा ही रहे हैं और ये कुछ ना कुछ हम सबको और स्पष्ट छवि कुछ दिन में दे ही देंगे। इस बातचीत में आपके साथ मुझे अच्छा लगा और आप सबके जो भी कुछ सवाल हैं, जो भी कुछ आपके दिल दिमाग में मेरी बातचीत से कोई जिज्ञासा आई हो, तो हम आपस में उस इंटरेक्शन को करें, बातचीत को करें। Thank you.